नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश की टॉप मंडियों में नरमा कपास के भाव के बारे में, क्या एवरेज भाव रहा है आज का, जो नरमा कपास का एवरेज भाव रहा है उसके बारे में बात करने वाले हैं। आज श्री गंगानगर मंडी में नरमा का भाव आठ हज़ार रहा है। अनूपगढ़ मंडी में आठ हज़ार दो सौ चालीस, अबोहर मंडी में सात हज़ार नौ सौ, हनुमानगढ़ मंडी में सात हज़ार छः सौ से आठ हज़ार, आदमपुर मंडी में आठ हज़ार पचास, ऐलनाबाद मंडी में आठ हज़ार पिचहत्तर, सिरसा मंडी में सात हज़ार आठ सौ पचास। ये सभी भाव एवरेज भाव हैं। इनसे कुछ लोट ऊपर भी बिके हैं और कुछ लोट नीचे भी बिके हैं। इनका एवरेज भाव है ये। और कई किसान भाई हमें कमेंट भी करके बता रहे हैं कि उनके पास की जो मंडी है उनमें साढ़े सात हज़ार से ऊपर नरमा नहीं बिक रहा है। तो वहाँ पर क्या होता है कि पहले ही एकजुट होकर तय कर लेते हैं कि अगर आठ हज़ार नरमा बिक रहा है तो साढ़े सात हज़ार से ऊपर बोली नहीं लगाएंगे और सिर्फ एक लोट की आठ हज़ार के आसपास बोली लगाकर अखबार में छापने के लिए आठ हज़ार नरमा के भाव को तो कर देते हैं, लेकिन दूसरे जो किसान लेके आते हैं उनके भाव को साढ़े सात हज़ार से ऊपर नहीं ले रहे हैं। तो इस तरह तरीके से भी कई जगह पर जहाँ छोटी मंडियाँ हैं वहाँ पर किसानों को लूटा जा रहा है। अगर आपके आसपास भी अगर इसी तरह अगर किसानों को लूटा जा रहा है तो कमेंट करके अवश्य बताएं। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भाव हो सकता है अलग अलग मंडियों में, थोड़ा बहुत भाव में कम ज़्यादा होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा भाव में आर फेर नहीं होता है। अगर आपके पास की मंडी में अगर बहुत ही ज़्यादा कम भाव पे अगर नरमा कपास की बोली लगाई जा रही है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। किसान भाई हमें कमेंट करके भी बताएं कि क्या जो अभी ये भाव चल रहा है इसमें किसानों को निकालना चाहिए या नहीं निकालना चाहिए, कि किसानों किसान अपना अनुभव भी दें ताकि हमें पता चले कि भाई किसानों की क्या राय है। ये जो भी भाव है साढ़े सात और आठ के समथिंग जो भी भाव है, इस भाव में किसानों को अपना नरमा कपास निकालना चाहिए या अभी और रुकना चाहिए। अभी और किसानों की राय में क्या अभी और रुकना चाहिए, अभी और भाव बढ़ सकता है या भाव और कम होने वाला है, या आप अपनी राय हमें कमेंट करके अवश्य बताएं ताकि दूसरे किसान भाई भी जान सकें कि क्या भाव होने वाला है। तो थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगेगा दूसरे किसानों को भी और हमें भी पता चलेगा कि भाई किसानों को क्या इच्छा है। आप अपने पास की मंडी, किसी भी मंडी का भाव जानना हो तो उस मंडी का नाम भी हमें कमेंट करके बताएं। कौन से शहर की मंडी का भाव जानना है, उस शहर की मंडी का भाव भी हम अवश्य बताएंगे आपको आने वाली वीडियो में। कमेंट करके हमें बता दें कि कौन सी मंडी का, का भाव और कौन सी दूसरी, अगर किसी दूसरी फसल का भाव के बारे में भी जानना है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। हम अवश्य उस भाव के बारे में अवश्य आपको बताएंगे। धन्यवाद।